सबसे पहले तो मैं आप सबसे एक बात क्लियर कर लूं कि मैं कोई कांग्रेसी नहीं हूं और ना ही मेरा congress से कोई लेना या देना है। अब बात को शुरू करते हैं। वैसे तो बात करने के लिए देश में कई सारे मुद्दे हैं, जैसे कि बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, जोशीमठ की त्रासदी, लेकिन हम इस पर बात नहीं करेंगे क्योंकि ना तो देश का मीडिया इस पर बात कर रहा है और ना ही सरकार इस पर ध्यान दे रही है। हम बात करेंगे भारत में पड़ रही ठंड और राहुल गांधी की T shirt के बारे में, क्योंकि आजकल इसी बारे में सब लोग बात कर रहे हैं।
दिमाग के साथ साथ अपनी उंगली का भी सही इस्तेमाल करो। लाल कलर का सब्सक्राइब बटन अभी दबाओ।
पता नहीं राहुल गांधी की T shirt में bjp वालों को ऐसा क्या दिख रहा है कि ये उसके पीछे पड़ गए हैं। मामला ऐसा है कि अपने भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी एक T shirt पहनकर चल रहे हैं और आपको तो पता ही है कि आजकल इतनी ठंड पड़ रही है जहां पर लोगों के अलमारी में कम और शरीर पर ज़्यादा कपड़े हैं। ऐसे में राहुल गांधी एकदम सुबह सुबह उठते हैं और सिर्फ एक सफ़ेद रंग की T shirt पहनकर अपनी यात्रा शुरू करते हैं। तो bjp वालों को एक चिंता सता रही है कि इतनी ठंडी में भी राहुल गांधी सिर्फ एक T shirt पहनकर ही कैसे चल सकते हैं। इस पर उन्होंने अपना रिसर्च भी शुरू कर दिया। bjp के ही मजिंदर सिंह सिरसा ने सबसे पहले यह पता लगाया कि राहुल गांधी ने अपने T shirt के अंदर एक thermal wear पहना है और अपने T shirt के सारे बटन गले तक उन्होंने लगा रखे हैं, इसीलिए उन्हें ठंडी नहीं लग रही है। अपने आप को पॉलिटिकल एनालिस्ट बताने वाले हिमांशु जैन ने एकदम डिटेल में हमें यह बताया कि राहुल गांधी ने T shirt के अंदर बनियान पहनी हुई है और यह भी बताया कि T shirt के अंदर बनियान पहनने पर किस तरीके से रिंकल्स आते हैं। इस तरह उन्होंने बताया कि राहुल को ठंड भी लगती है और उन्होंने अंदर बनियान भी पहनी हुई है और राहुल गांधी अब एक्सपोज हो चुके हैं, उनकी पोल खुल चुकी है। मैं तो कहता हूं कि भगवान सबको इतना खाली टाइम दे, लेकिन साथ में दिमाग भी दे। लोगों के पास इतना खाली टाइम है कि वो लोगों की T shirt के भीतर झांक कर देख रहे हैं कि अंदर उन्होंने क्या पहना है और क्या नहीं। इससे एक बात का तो पता चल ही जाता है कि भारत में बेरोजगारी कितनी बढ़ी हुई है और लोगों के पास कोई काम नहीं है, जिससे वो इस तरह का काम करने को मजबूर हो गए हैं। राहुल गांधी की T shirt के अंदर थर्मल है या नहीं इसका पता तो नहीं, लेकिन तुम्हारी खोपड़ी के अंदर दिमाग नहीं, ये तो पता चल ही गया। हिमांशु जैन के बाद congress के एक समर्थक आए जिन्होंने ये वाली फोटो शेयर करके बताया कि देखो राहुल गांधी ने कोई भी thermal wear नहीं पहना है, वो सिर्फ एक T shirt पहनकर ही चल रहे हैं। इसके बाद आते हैं इस खेल के सबसे बड़े खिलाड़ी जिनका नाम है विकास वाजपेयी कालाम। विकास ने फेसबुक पर एक पोस्ट करके बताया कि राहुल गांधी ठंड से बचने के लिए thermal wear नहीं पहन रहे हैं, वो तो hand warmer कैप्सूल का कमाल है जिसको वो अपनी पैंट के पॉकेट में रखते हैं ठंड से बचने के लिए।
विकास वाजपेयी ने बताया कि भारत जोड़ो यात्रा में चलते वक्त राहुल गांधी ज़्यादातर बार अपने हाथ अपनी पैंट के पॉकेट में डालकर रखते हैं। उनकी पैंट के पॉकेट में एक hand warmer कैप्सूल यानी हाथों को गर्म करने वाले डिवाइस रखी हुई होती है, जो उनके एक चाइनीज दोस्त ने उन्हें भेजी है। तो राहुल गांधी बार-बार अपनी पैंट के पॉकेट में अपने हाथों को गर्म करने के लिए डालते हैं और इसीलिए उन्हें ठंड नहीं लगती। राहुल गांधी की टी शर्ट पर आपके भी कुछ तर्क या रिसर्च हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें और करंट इश्यूज और अफेयर्स पर लगातार सोशल पॉलिटिकल कमेंट्री पाने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।